घर बैठे निशुलक संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें अरे आना अरे आना अरे आना अरे आना नमस्कार मैं हूं आसन निशाद और आप सभी देख रहे हैं संगीत प्रवाह वर्ल्ड का यूट्यूब चैनल तो जैसा कि आपने थमनेल और उससे टाइटल से पता करी लिया होगा आज का जो टॉपिक है वो एक एक साइज है जो आप कर सकते हैं साथ ही साथ इस वीडियो के भी और घर बैठ कर भी अगर इस चीज़ को आप समझ लें तो आप खुद के गुरू बन सकते हैं यह यह कहूं कि आप खुद अभ्यास करा सकते हैं खुद को यह ना तो वही एक गुरू का काम होता है कि वो मारक दर्शन करता है और एक तरीका बताता है कि क्या अभ्यास का तरीका है और कई बार वो साथ भी अभ्यास कराता है अगर आपके पास और कोई साधन नहीं है तो अगर आपके उसी से related कुछ एक तक्नीक है जो मैं आपको बताऊंगा जिससे स्वर डवलब होंगे ठीक है तो उस पर बात करने से पहले आईए हम बात कर लेते हैं हमारे स्पॉंसर आप रियाज आप के बारे में जैसा कि आप देख सकते हैं और मैंने हर वीडियो में भी बताया है पिछले कि काफी बहतरीन आप है जिसके जरीए आप हिंदुस्तानी करनाटा के और बॉलिवुट संगीत आप सीख सकते हैं गर बैठ कर और इसको अगर आप खरीदेंगे तो कूपन कोड में अगर आप SPW का कूपन कोड यूज करते हैं जो कि डिस्क्रिप्शन में तो 10% आपको डिस्काउंट भी मिलेगा तो देखिए जरूर आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है तो जब आपकी बात हो चुकी है तो आईए दुबारा बात करते हैं हमारे टॉपिक पर जो की है जो मैं बताने जा रहा थे कि ऐसी क्या तकनीके मैं दे सकता हूं जिससे कि आप खुद के जुस्वर हैं वो डेवलप कर सकते हैं तो जैसा कि मैंने च्छोटी सी चीज बताई कि सुनने से संगीत में बहुत कुछ आता है तो हम कहवत भी बोलते हैं कि जैसे पहले कांसेन फिर तांसेन तो एक अभ्यास है देखिए हम क्या करते हैं जब स्टूडेंट्स जब क्लास में बैठते हैं तो एक परंपरा है गुरु शिश परंपरा जिसमें क्या होता है गु गुरू जी के स्वर सुनते हैं और वही स्वर खुद में डेवलप करने की हम कोशिश करते हैं कि क्या सही है क्या गलत कौन सा सौर कैसा है वो हमें गुरू के स्वरों से मालूम चलता है तो अब जिनके पास गुरू नहीं होते वो साज को अपना गुरू बनाते हैं मगर जरू इसका है कि आप कर सकते हैं ये कि जो अलंकार है या जो भी चीज है उसको पहले पहले आप बजाएं अच्छे से सुनें फिर रिपीट करें ये एक exercise है छोटी सी अब कई लोग इसका ये भी बोलते हैं कि भाईतान पुरा पेरियाज करना चाहिए हर्मोनियम पर मत कीजे क्यों बिना हर्मोनियम के आप गा नहीं पाएंगे और हर्मोनियम आपको बेसुरा बना देता है क्योंकि इसमें जो है वो स्वर निश्चित है लेकिन गाईकी में राग अनुसार जो है स्वर अलग अलग लगता है किसी में रिशब अगर कोमल भी है तो भाईया बिलास खानी का क कोमल रिशब अलग है और तोड़ी का कोमल रिशब अलग है तो बहरवी का और अलग है तो ये भी चीज है और ये सत्य बात है कि किसी में अती कोमल लगता है किसी में उतना कोमल नहीं लगता है कुछ शुरुतियां डाउन उपर नीचे होती है मगर वो ब्रैक्टिस करने को को का जा रहा है जो basic swear development है उनके लिए मैं कहता हूँ या हम बताते हैं हमारा institute भी कहता है या जो हमारी philosophy है या कुछ और भी लोग मानते होंगे जो करेंगे इसको मानेंगे कि अगर आप harmonium पर अलंकार एक बार रियाज कर रहे हो तो अगर आप कर सकते हो इतना उसमें कुछ गल क्या है उसके पास या तो वो वीडियो देखो सीखे गा या फिर तान पूरे पर खुद से गाता रहेगा गाता रहेगा तो मैं आपको संगीत की तासीर कुछ यू है कि मैं हमेशा कहता हूं कि स्वर और ले जो हैं वो खुद से आते हैं उपर वाले की देन है रियाज करते हो तो कुछ तजर्बे होते हैं जिनसे स्वर और ले धीरे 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 बैट दी जाती है हमें वो अंदाजा जो हमारा पक्का होता जाता है कि ये जो स्वर है इसकी frequency कितनी है इतना है तो ये इतना जाएगा इतनी उचाए इतनी नीचाई तो वो धीरे धीरे आ जाती है तो जितना सुनोगे उतना स्वर develop होगा तो ये चीज मुम्किन है कि आप अगर harmonium से एक बार अलंकार बजाया आराम से गती में क्योंकि पहली बात वो ornaments जो है musical जो मैं अक्सर आप लोगों को भी समझाएं है मैंने कि जो मीड है जो गमक है जो कण है वो मुम्किन नहीं है कि इस साज से निकले सारंगी में या जो वाइलन है उसमें वो चीज़ें फिर भी निकल सकती है इसमें range की वो चीज है कि जो गले की range वो इसमें नहीं होती है कई बार जो कई गुणी जन है कई र्याजी ऐसे भी हैं जो इसको पार कर जाते हैं तो वो इसमें दिक्खत है और्नमेंट्स की है कि मींड इसमें वैसी नहीं लेगेगी जैसी आपको चाहिए तो वो है कि कुछ रूतियां आप अलग छूरे हो तो वो इसमें नहीं निकलेंगी मगर अलंकारों का जो र्याज है जिससे कि स्वर एक बार बैठेंगे वो हो सकता है इसलिए हम कह सकते हैं कि हर्मनिम से एक बार वो र्याज तो करी सकते हो आप जैसे कि हम एक एक अलंकार गाएंगे तो पहले इसको बजा लेंगे और कम गती से शुरू करेंगे क्योंकि जितना जादा सुनोगे आप उतना जादा आएगा लंबा लंबा स्वर को जितना सुनोगे उतना उतना आएगा जैसे कि हम स्वर विस्तार की जो तकनीग हम सिखाते हैं जो बताते हैं कि जिससे रेंज में थोड़ा इजाफा होगा उसमें क्या करते हैं पहले हम स्वर लगता है तो लगते ही बोलते नहीं है उसको सुनते हैं कुछ सेकंड्स हमेशा ये चीज मैंने बताई है कि स्वर और ले सीखने के जो तरीके तो है नहीं पर जो सिलिबस मैंने एक थोड़ा सा डिजाइन कर दिया कि ऐसे करो तो शायद आ जाए उसमें क्या है पहला पॉइंट अब्जर्वेशन का और अब्जर्वेशन कैसे करते हैं हम सुनके देखके और फील करके तो स्वर में आपको फील नहीं करा सकता ले मैं आपको ऐसे टैप करूँगा तो आपकी बॉड़ी में फील हो जाएगी एक दो तीन ऐसे बोलूँगा सुनाई दे जाएगी घड़ी चला दूँगा या मेट्रोनोम चला दूँगा तो दिख जाएगी पर स्वर जो है वो य के लिए हम को जितना जादा सुने उतना जादा आता है the फिर हमने कंई न ćूदे होकी यह इंट भूता था यह जब अपने लहे सीखी हो गी तो शुरुआत में लहे चल रहे तो वह सन रहें कितना जा रहा है चार-पांच बीट निकल गई फिर हम पकड़ पाते थे बराबर में आ पाते थे उसके उसका सामन जससे बिठा पाते थे ठेकिन फिर धीरे धीरे ही हुआ कि एक दो बीट सुने और आधी बीट में ही पता चल जाती अच्छा ये ले जा रही है तो ये धीरे-धीरे स्वर के सा आए गई पहले एक बर पूरा लंकर सुनेंगे तो पार के अधीरे निहीं पर पूरा लंकर पूरा पूरा पिरह दो है खिर है खिरहेंगे पारे गामा पाधानी सा सानी धापा मागरे सा इस तरीके से तो यही चीज मुझे समझानी थी आज लेकिन ये वीडियो ऐसा आप कह सकते हैं कि अगले वीडियो का एक हिंट है क्योंकि जल्द मैं इस टेकनीक को आप लोगों को लाके दूँगा यानि कि जैसा कि हमने complete morning vocal रियास दिया था जैसे कि पहले हमने technique समझाई फिर हमने complete morning vocal रियास दिया उन लोगों के लिए जो वैसे कोई है भी नहीं करने वाला तो वीडियो के साथ कर सकते हैं तो उसी तरह से एक वीडियो मैं complete बना दूँगा लगबग 15-20 मिनिट का हो तो मेरे ख्याल से बहतर रहेगा जिसमें एक एक अलंकार मैं पहले बजाऊंगा फिर गाऊंगा है ना तो जब वो बज रहा होगा उतने space में आप गा सकते हैं तो मैं पहली सफेज से बना दूँगा तो वो बनिस्बत अच्छा scale है अगर आप जादा उचा नीचा भी नहीं पड़ता है ना और female scale भी जल्द वैसा एक वीडियो आ जाएगा जिसमें की lower scale पांच वी से या चौथी से हम ऐसा अलंकारों को करेंगे और उसमें धीरे धीरे अलग अलंकार लेंगे अलग अलग लएक अलंकार लेंगे और धीरे धीरे उसमें difficulty level बनाएंगे एसा एक वीडियो जल्द मैं कोशिश करूँगा कि आप सब तक पहुचा सकूँ ताकि वो आपकी और मदद करेगा ठीक है तो ऐसे ही देखते रहें संगीत प्रवावल्ड के वीडियो एंड लाइक कमेंट शेर करें इस वीडियो को और स्वरांगी नहीं जो किताब है हमार वो खरीदें वो मंगाएं उससे आपको और भी अलंकार सीखने को मिलेंगे रागेन सीखने को मिलेगी हमारा सिलबस जानने को मिलेगा ठीक है एंड रियाज अब जरू डाउनलोड कीजेगा सब्सक्राइब दे चैनल